दोस्तों, अगर इस वीडियो को आप देखते हैं तो फिर आपके Medical से रिलेटेड और ins chilka में क्या-क्या होता है उससे रिलेटेड आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं Navypur ACADEMY। सो दोस्तों, Medical किस तरीके से होता है बिल्कुल मैं आज के वीडियो में कंप्लीट वे में बताऊंगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, ये सिर्फ कोस्ट गार्ड का मैं नहीं बता रहा हूँ, Medical प्रोसीजर जो भी होता है ins chilka में सारी चीज़ों का Medical सेम होता है। या तो Indian coast guard, DB, GD, यांत्रिक और नेवी, एमआर, एसएसआर और डबल ए, सबका Medical सेम होता है। गर्ल्स के लिए इस वीडियो को अलाउड नहीं करता है, गाइडलाइंस है। आप लोग अगर देख रहे हैं वीडियो को तो प्लीज़ वीडियो को क्विट कर दीजिए। और चलिए फिर बारी बारी से मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या चेक होता है, कैसे चेक होता है। भाई यूट्यूब पर तो आपको बहुत सारी वीडियोज मिल जाएगी जिसमें बता दिया जाएगा कि Medical इस तरीके से होता है। भाई आपको किस वे में कब से कब आपका Medical होगा, कब क्वारंटाइन होंगे, कब क्या खिलाएंगे, ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा। सो फ़िलहाल मैं आपको बताऊंगा कि जैसे ही आप ins chilka जाओगे, फिर ins chilka में आप रिपोर्ट करोगे। जिस डेट को आपका रिपोर्टिंग होगा सुबह के चार बजे रिपोर्टिंग करना है। अगर आपके एडमिट कार्ड पे लिखे हैं छः बजे तो छः बजे रिपोर्टिंग बिल्कुल मत करना, क्योंकि छः बजे तक गेट बिल्कुल क्लोज हो जाता है। चार बजे से रिपोर्टिंग की लाइन लग जाती है और छः बजे क्लोज हो जाता है। सभी सिलेक्टेड स्टूडेंट्स है सिवाय दो तीन कैंडिडेट्स, एक मैं हूँ और एक दो तीन दोस्त हैं। और दोस्तों ये रहा मेरा पिक ins chilka में का हम लोग के लॉज का। आप, आपको ये भी बता दूंगा कि लॉज में कहाँ रहना है। सो फाइनली ये सब सिलेक्ट हैं। और देखिए यहाँ से होती है आपकी Medical की जर्नी स्टार्ट। इवन आपको सबसे पहले एक मैंगो गार्डन में जाना पड़ेगा। मैंगो गार्डन में आपको जाना पड़ेगा और वहाँ पर फेस शील्ड मिलेगा, मास्क मिलेगा और आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काफ़ी सख्ती से होती है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी जिसको कहते हैं, और बिल्कुल कंप्यूटर से होती है, कंप्यूटर से होती है। दोस्त आपको बोरिंग लग रहा होगा क्योंकि Medical के वीडियो है भाई, थोड़ा वेट कर सकते हो। फिर आपको ins chilka के अंदर एंट्री हो जाएगी और फिर खाना वाना मिलेगा, आप खाना खा कर खाकर फिर ये भाई डिवीज़न, भाई फ़ोन वगैरह अलाउड नहीं होते हैं, बट मैंने किसी तरीके से फ़ोटो क्लिक कर ली। सो ये आपको जिस भी डिवीज़न, आपको डिवीज़न अलॉट कर दिए जाएंगे। उसके बाद डिवीज़न अलॉट हो जाएंगे। उसके बाद फिर आपके चौदह दिन हो, होगा क्वारंटाइन। क्वारंटाइन में क्या होगा, सुबह में चार बजे उठाएंगे आपको और पाँच बजे तक बैठाएंगे। पाँच बजे खाना, छः बजे खाना खिला मतलब नाश्ता कराएंगे और फिर बैठाएंगे दस बजे तक। मतलब आपको सिर्फ बैठाते हैं और बैठा, बैठना, खाना और सोना, ये तीन चीज़ आपको याद रखना है। और एक चीज़ और, muster, all dear candidate please please attention, muster in volleyball court within two minutes. तो भाई वॉलीबॉल कोर्ट में आपको दो मिनट के अंदर आपको जाना पड़ता है। कभी-कभी ऐसा होगा कि विद इन टेन सेकेंड बोल देगा, तो टेन सेकेंड के अंदर जाते जाते कुछ कुछ लोग सीढ़ी से गिर जाते हैं भाई, तो बहुत कुछ दिक्कतें होती है। और आपको बिल्कुल सुबह में जग जाना पड़ेगा चार बजे और सोना पड़ेगा रात को ग्यारह बजे, क्योंकि मास्टर में बैठाए रह जाते हैं दस बजे तक। सो ये कुछ चीज़ें हैं। और ये देखिए फाइनली जब चौदह दिन आपका कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आप आ जाइएगा यहाँ पर। ये है परेड ग्राउंड। परेड ग्राउंड में आपकी Medical होती है। परेड ग्राउंड के Medical रूम है, रूम ये ऐसे ही करकट का शेड है, उसी में Medical होता है। और ये Medical टाइम डीवी होती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और ये लास्ट में मतलब यही सब बिल्डिंग्स में आपकी Medical होती है। और दोस्तों यही सब जगहों पर आपकी Medical होगी। और ये देखिए, ये इसमें आपका प्राइवेट पार्ट्स के लिए, प्राइवेट पार्ट्स चेक करने के लिए यहाँ पर टेंट लगाया गया है। सो और बाकी चलिए ये सब कुछ चीज़ें हैं। जब आप अनफिट हो जाएंगे तो फिर आपके मतलब ये सब भाई चलिए नेक्स्ट Medical पर बात करते हैं अब। तो फाइनली सपोज कीजिए मैं हूँ और सबसे पहले आपके आपको तीस तीस बच्चों का ग्रुप बना दिया जाएगा और ग्रुप में तीस बच्चों में मतलब टेबल अलॉट कर दिए जाएंगे। आपको टेबल पर भेजा जाएगा कि इस टेबल पर आप जाइए, मतलब आपको या आपको दोस्तों जाना नहीं है, बल्कि आपको ऑफिसर्स का एक मतलब कोई होगा जो ले जाएगा। सेलर ही होता है नॉर्मली, ऑफिसर नहीं होते हैं। ऑफिसर का काम होता है सिर्फ चेक करना। तो आपका आँख चेक होगा, फिर कान चेक होगा काफ़ी अच्छे से, सख्ती से, दूरबीन से ये सब चीज़ें चेक होती है। फिर आपके दांत का अलग होता है। दांत का देखिए आपका एक डाउट हो, होगा कि सभी चेकअप एक ही डॉक्टर करेगा या अलग-अलग। तो भाई तीन चीज़ ऐसे होते हैं जो मत जैसे एक होता है आपका दांत जो है अलग चेक होगा, दांत अलग चेक होगा दोस्त, और फिर आपका यूरिन, और दूसरा होता है ब्लड, मतलब ये सब चीज़ें मतलब अलग जगहों पर चेक होगी। और प्राइवेट पार्ट मतलब टोटल मतलब सब चीज़ सब चीज़ मतलब एक ही डॉक्टर चेक करेगा, सिवाय इसके। इसके लिए अलग जगहों पर आपको ले जाया जाएगा। मतलब बस उसी मतलब परेड ग्राउंड में ही सारे डॉक्टर्स होते हैं। तो इवन आप लोग समझ गए होंगे। और भाई नेक्स्ट Medical तो आँख, कान, नाक, मुंह, जीभ, दांत, नाक में डीएनएस वालों को थोड़ा प्रॉब्लम होता है। फिर से आपको बता दूं कि आपका सबसे पहले हाइट मेजर किए जाएंगे, आपकी हाइट क्या है उसके अकॉर्डिंग आपका वेट क्या है, हाइट वेट आपको मापेंगे। और हाँ, हाइट वेट लगभग बता दूं, एक आइडिया बता देता हूँ भाई, कितना भी हाइट हो अड़तालीस के जी से कम नहीं होना चाहिए, ये बेसिक स्टैंडर्ड है जो कि। और भाई मैं हाइट के अकॉर्डिंग वेट का कोई मतलब ये नहीं है, आपके हाइट के अकॉर्डिंग हाइट वेट आप देख लीजिए, चार्ट है, चार्ट मैं प्रोवाइड कर दूंगा। Navypur ACADEMY के ऑफिशियल टेलीग्राम में जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो ये कुछ चीज़ें होती हैं। फिर आपका पैर का होता है नौकनी, नौकनी चेक होगा। फिर आपका फ्लैट नौकनी चेक होगा। और दोस्तों फिर आपका ये फ्लैट फुट चेक होगा, फ्लैट फुट चेक होगा। और फिर आपके अंगुली वगैरह फिर से मतलब कैरी एंगल चेक करेंगे, आपके बाँह को चेक करेंगे, आपके बाजू जो होते हैं उसको चेक करेंगे। फिर से आपके मतलब चेस्ट जो भी है, चेस्ट, चेस्ट को मतलब मेजर करेंगे। अल, कोई ये दोस्तों एस्फिग्नोमैनोमीटर जो होता है ना, उससे मतलब मेजर करेंगे। और दोस्तों एक चीज़, चेस्ट को मापने से पहले आपको टेन पुशअप्स या ट्वेंटी पुशअप्स, पुशअप्स मरवाएंगे, कहेंगे कि पुशअप्स लगा। फिर आपके पुशअप्स जब लगाओगे तो आपको हाथों में पसीना आएगा, मतलब इससे हाइपर, हाइपर हाइड्रोसिस, हाइपर हाइड्रोसिस का भी उन्हें पता चल जाएगा। और भाई हाइपर हाइड्रोसिस में मैं आपको बताता हूँ, इसमें सबसे ज़्यादा बंदे इसी में छटते हैं। कौन सा पॉइंट्स मेजर है, कौन सा पॉइंट माइनर है, मेजर पॉइंट्स बताता हूँ। मेजर जिससे मतलब रिजेक्शन ही रिजेक्शन है। कोई पहले नंबर सर्जरी का केस हो, सर्जरी का केस हो और आपके पास सर्जरी का वैलिड सर्टिफिकेट ना हो तो ये छटने का चांस है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है छः महीने का पहले का तो हो, हो सकता है। और फिर बात करते हैं मतलब एक कौन सी स्थिति होगी, मतलब सर्जरी जो है आपके छः महीने, छः महीने से पहले का है। अगर इससे पहले के सर्जरी है तो दिक्कत है, अगर बाद का है तो चल जाएगा, लेकिन पहले का है तो इसमें भी रिजेक्शन होगा। तो सर्जरी के केस में रिजेक्शन होते हैं। दूसरी चीज़ होती है हाइपर हाइड्रोसिस यानी पसीना। पसीना वाले तो बिल्कुल मतलब इंजेक्शन लगवा लो, पसीना जिससे नहीं आएगी, एक इंजेक्शन आता है, मुझे नाम याद नहीं है, बट आप लोग लगवा सकते हो। ये कुछ चीज़ें हैं। फिर से आपके और आपके ये जो हेयर का फॉल वगैरह देखते हैं, फिर से वाइटनेस देखते हैं, हेयर का मतलब थिकनेस देखते हैं, बहुत कुछ देखते हैं, हेयर में भी देखते हैं। फिर से आपके फिर आपको ले जाया जाएगा प्राइवेट पार्ट के लिए। प्राइवेट पार्ट काफ़ी अच्छे से चेक होते हैं स्ट्रिक्ट। तो प्राइवेट पार्ट की सेपरेट वीडियो है। एक सेकंड गाइज मैं आपको बताता हूँ। Navypur ACADEMY के प्लेलिस्ट में आप जाइए, छः से छः से सात वीडियो जो है जो कि Medical से रिलेटेड है, और वो भी मतलब प्राइवेट पार्ट के ऊपर है, फिर से दांत के ऊपर है, नाक के ऊपर है, मतलब पस, पसीने वाला, फिर से मतलब तरह तरह के प्रॉब्लम आँख से रिलेटेड। आपका Medical का कोई भी डाउट्स क्लियर हो जाएगा अगर आप उस प्लेलिस्ट को देखते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.